Hard hitting vlogs. Hello friends, भाई आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Hindenburg Research कंपनी, जिसने गौतम अडानी के साम्राज्य को हिला दिया है। आखिर हम इस वीडियो में पड़ताल करेंगे कि कौन इसका मालिक है, कब बनी कंपनी और ये कैसे काम करती है। अमेरिकी फर्म हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद गौतम अडानी को बड़ा झटका लगा है। नेटवर्थ में आई गिरावट के चलते अब वे अरबपतियों की लिस्ट में खिसक कर 21वें पायदान पर पहुँच गए हैं। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर हिंडनबर्ग कंपनी क्या और कैसे काम करती है, ये अस्तित्व में कब आई, इसका मालिक कौन है। आइए ऐसे सभी सवालों के बारे में इस वीडियो में हम विस्तार से जानते हैं। दोस्तों, ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक गौतम अडानी की नेटवर्थ में आई गिरावट के चलते अब वे अरबपतियों की लिस्ट में खिसक कर 21वें पायदान पर पहुँच गए हैं। उनकी कुल संपत्ति घटकर 61.3 अरब डॉलर रह गई है और बीते 24 घंटे में उन्हें 10.7 बिलियन डॉलर का नुकसान पहुँचा है। दोस्तों, नेथन एंडरसन नाम के एक शख्स ने अमेरिका की कनेक्टिकट यूनिवर्सिटी से इंटरनेशनल बिजनेस में ग्रेजुएशन किया। इसके बाद वो नौकरी की तलाश में जुट जाता है। उसकी ये तलाश का तलाश एक डेटा रिसर्च कंपनी की दहलीज पर आकर रुकती है। यहाँ उसे नौकरी मिल जाती है। इस कंपनी में उसका काम पैसों के इन्वेस्टमेंट से जुड़ा होता है। दोस्तों, नौकरी करते हुए एंडरसन डेटा और शेयर मार्केट की बारीकियों को समझता है। उसे इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि शेयर मार्केट दुनिया के पूंजीपतियों का सबसे बड़ा अड्डा है। उसमें काफ़ी कुछ ऐसा हो रहा है जो आम लोगों की समझ से बाहर है। इसी वजह से एंडरसन के दिमाग में फाइनेंशियल रिसर्च कंपनी शुरू करने का आइडिया आता है। वर्ष 2017 में एंडरसन हिंडनबर्ग नाम से एक कंपनी की शुरुआत करता है। इस कंपनी का मुख्य काम शेयर मार्केट, इक्विटी, क्रेडिट और डेरिवेटिव्स पर रिसर्च करना है। इस रिसर्च के जरिए कंपनी ये पता करती है कि क्या शेयर मार्केट में कहीं गलत तरह से पैसों की हेराफेरी हो रही है, कहीं बड़ी कंपनियाँ अपने फ़ायदे के लिए अकाउंट मिसमैनेजमेंट तो नहीं कर रही हैं, कोई कंपनी अपने फ़ायदे के लिए शेयर मार्केट में गलत तरह से दूसरी कंपनियों के शेयर को बेट लगाकर नुकसान तो नहीं पहुंचा रही है। इस तरह रिसर्च के बाद हिंडनबर्ग कंपनी एक रिपोर्ट पब्लिश करती है। कई मौक़ों पर इस कंपनी की रिपोर्ट का दुनिया भर के शेयर मार्केट पर असर देखने को मिलता है। इसी हिंडनबर्ग ने हाल ही में अडानी ग्रुप को लेकर एक रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट में अडानी ग्रुप पर मार्केट में हेरफेर और अकाउंट में धोखाधड़ी का आरोप लगाया था। इसके बाद अडानी ग्रुप के शेयरों में भारी गिरावट आई है। हालाँकि गौतम अडानी के नेतृत्व वाले अडानी ग्रुप ने आरोपों को निराधार और भ्रामक बताया। उन्होंने दावा किया कि इस रिपोर्ट में जनता को गुमराह किया गया है। उधर ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच गया है। कोर्ट में याचिका दाखिल कर विवादास्पद कंपनी हिंडनबर्ग के मालिक और संस्थापक एंडरसन के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है।
दोस्तों, इधर बीते दो दिनों से अडानी के नाम पर संसद ठप है। बजट पेश हो चुका है, लेकिन बजट पर चर्चा नहीं हुई है। विपक्ष इसी बात पर अड़ा है कि जब तक जेपीसी का गठन नहीं होता तब तक संसद नहीं चलेगी। मतलब ये हंगामा थमने वाला नहीं है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.